Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Hope सब बढ़िया होंगे। तो हम बात करेंगे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के Chart में। देखेंगे कल एक्सपायरी में हमें किस तरह का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ठीक है, जो भी मेंबर रिसेंट ज्वाइन हुए हैं मेरे Telegram group में, ठीक है, जो भी अभी डेटा को देख के ट्रेड कर रहे हैं, पहले एक बार डेटा देख लो कि डेटा किस तरह से वर्क करता है। ब-, कुछ मेंबर्स का क्वेरी था कि सर आज के दिन में आप डेटा देखोगे तो वर्क नहीं किया, तो वो चीज़ मैं अभी आपको Chart पे भी बताऊंगा कि क्यों डेटा ने आज के दिन में वर्क नहीं किया। जितने भी मेंबर्स ने आज पुट लिया होगा उनको कहीं ना कहीं लॉसेज देखने को मिले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आ जाते हैं हम निफ्टी के Chart पे। बहुत सी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं, सिर्फ डेटा देख के अगर आप ट्रेड करोगे तो कहीं ना कहीं आपको, अ, जो है दिक्कत आने वाली है। ठीक है, सबसे पहले अगर हम निफ्टी का Chart देखेंगे तो निफ्टी के Chart में यहाँ पे आप देखोगे तो टेक्निकली किसी को पता नहीं है मार्केट कहाँ जाने वाला। ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे मार्केट एक कैंडल ग्रीन बनाया, रेड बनाया, फिर ग्रीन बनाया, फिर रेड बनाया, इस तरह ग्रीन रेड ग्रीन रेड। यहाँ पे मार्केट खुद कंफ्यूज है कि मुझे कहाँ जाना है। अगर मार्केट कंफ्यूज है तो यहाँ मतलब कि डेटा को कोई क्लैरिटी नहीं मिलने वाली है। ठीक है, हमेशा मैं आपको कहता हूँ डेटा प्लस टेक्निकल। ठीक है, अगर आप डेटा देख रहे हो तो प्लस आपको टेक्निकल भी देखना है कि टेक्निकल क्या बोल रहा है। अगर आपको टेक्निकल देखना नहीं आता है फिर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। प्राइस देखो, प्राइस ऊपर ऊपर जा रहा है या नीचे नीचे जा रहा है। ठीक है, अगर इस तरह का प्राइस है या ऊपर इस तरह जा रहा है या डाउन साइड इस तरह जा रहा है तो मीन्स आपका डेटा अगर आपको सेल बता रहा है तो आपको स्ट्रक्चर इस तरह का दिख रहा है तब आप सेल करोगे, स्ट्रक्चर इस तरह का दिख रहा है तो बाय करोगे। ठीक है, अगर डेटा बाय बता रहा है, स्ट्रक्चर ये है तो आप लॉन्ग जाओगे, डेटा सेल बता रहा है, स्ट्रक्चर ये है तो आप शॉर्ट जाओगे। लेकिन ये इस तरह का स्ट्रक्चर जब भी आपको देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे आपको कॉन्शियस रहना है। मीन्स डेटा के पास एक क्लैरिटी नहीं है, क्लैरिटी के लिए डेटा में मार्केट इस तरह का मोमेंटम होना चाहिए। ठीक है, रिसेंट आप देखोगे लगभग 10 से 15 दिन से मार्केट में डेटा 100% वर्क किया है। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे ये सेलिंग मार्केट था, ठीक है, डेटा ने काफ़ी अच्छा वर्क किया। ये बाइंग मार्केट था, डेटा ग्रीन था, यहाँ सेलिंग मार्केट था, डेटा रेड था, ये सेलिंग मार्केट था, डेटा रेड था। ठीक है, बट जब डेटा रेड रहता है, मार्केट का डायरेक्शन इस तरह का रहता है, तब आप ट्रेड नहीं करते हो। ट्रेड आप कब करते हो? जब मार्केट साइडवेज है और आपको आपकी मर्जी के हिसाब से प्राइस मिल रहा है। ठीक है, आपने सोचा मैं पुट लूंगा, अब पुट यहाँ चल रहा है 100 पे, अभी ये घूम के 50 आएगा, 60 आएगा, तब मैं पुट लूंगा। तो यहाँ पे मार्केट क्या कर रहा है, पुट ऊपर गया था, उसके बाद यहाँ आ गया, उसके बाद यहाँ 60 60 40 60 40 60 40 ये रेंज में घूम रहा है। तो मार्केट भी इस तरह चल रहा है। तो वो दिन आपको क्या करना है, आपने ट्रेड लेके होल्ड करके बैठ गए हो, ठीक है, बट यहाँ पे उस दिन आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको वेट करना है कि मार्केट अपसाइड या डाउन साइड कोई एक ट्रेंड पकड़ेगा तभी मैं ट्रेड करूँगा। ठीक है, जिस दिन आपको लग रहा है कि आप मार्केट ट्रेड नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, अगर आपको लगता है मुझे कोई चीज़ 100 में लेनी थी, उसका वैल्यू 120 चला गया, 130 चला गया, यहाँ पे बिगनर क्या सोचता है कि मेरे को नहीं लेना यार, बहुत महंगा हो गया। ठीक है, यहाँ पे आपको डर लगता है और वो डर वाले ही दिन आपको क्वांटिटी कम करके सेम साइड प्लान करना है जहाँ आपको डर लग रहा है। ठीक है, ये चीज़ मेरे हिसाब से आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखोगे सेम एक फ्लैट मार्केट देखने को मिला है पूरे दिन में।
ठीक है, मॉर्निंग में ये वाला मोमेंटम हमने कैच किया था। ठीक है, बैंक निफ्टी में भी आपको मैंने बताया था कि यहाँ पे बैंक निफ्टी का डेटा ग्रीन हो चुका है, उसके बाद आपको ग्राफ पोस्ट हुआ होगा। ठीक है, उसके बाद लगभग 300 पॉइंट का मोमेंटम आपको बैंक निफ्टी में भी देखने को मिला। उसके बाद आप देखोगे बैंक निफ्टी का स्ट्रक्चर अच्छा था, एज अ स्कैल्पर अगर आप वर्क करते हो, ठीक है, तो अच्छे खासे ट्रेड आपको यहाँ पे देखने को मिले। ठीक है, ये रेंज आप देखोगे 42,285 और 41,000 मीन्स 42,000, यहाँ पे आपको 200-300 का रेंज काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। बट निफ्टी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल हमारे पास एक छोटा सा रेंज था, यहाँ पे निफ्टी में उस तरह का स्ट्रक्चर नहीं, बट बैंक निफ्टी अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर में क्लोज हुआ है। ठीक है, कल अगर मार्केट सेम फ्लैट इसी एरिया में ओपनिंग होगा तो यहाँ पे फिर से हमें कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। ये रेंज थोड़ा और लंबा जा सकता है, 12 बजे 1 बजे के बाद अगर आपको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता हुआ दिखेगा तब आप अपसाइड या डाउनसाइड कुछ क्वांटिटी प्लान कर सकते हो। ठीक है, कल एक्सपायरी रहने वाला है, अगर सेम मार्केट इसी रेंज में ओपन होगा तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम मेल्ट होने वाले हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन भी दिख रहा होगा आई थिंक. ठीक है, यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन बनता हुआ दिख रहा है। ठीक है, बॉटम पे भी इसी तरह का आई थिंक ट्रेंड लाइन रहने वाला है। ये आपका एक ट्रेंड लाइन रहने वाला है। Nifty bank Nifty, bank Nifty का देखते हैं निफ्टी पे। ठीक है, अगर किसी को अग्रेसिव ट्रेड करना है तो ये ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर क्लोजिंग आता है तो अपसाइड आप 17,980 तक के टारगेट प्लान कर सकते हो। इसके नीचे क्लोजिंग आता है तो नीचे आपके टारगेट रहेंगे 17,820 के लगभग। ठीक है, ये दोनों साइड आप प्लान कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको थोड़ा कंसोलिडेशन मिलता है उसके बाद ये रेंज और ये रेंज आपको मेजर सेलिंग या मेजर बाइंग आप प्लान प्लान कर सकते हो। अग्रेसिव सेलिंग या अग्रेसिव बाइंग करनी है तो ये ट्रेंड लाइन के ऊपर नीचे आप प्लान कर सकते हो। ठीक है, अपसाइड टारगेट आपके 17,980 फर्स्ट टारगेट, 18,000 सेकंड टारगेट रहना चाहिए। उसके बाद अगर बड़ा मोमेंटम होगा तो उसके लिए आपको अपसाइड ब्रेक करना पड़ेगा 17,980। यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है फिर आप 18,000 के लगभग, 18,020 के लगभग जाएंगे। ठीक है, मुझे लग नहीं रहा कि अपसाइड कुछ बड़ा मोमेंटम होगा और डाउनसाइड हो सकता है, डाउनसाइड के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि नीचे आपके पास उतना अच्छा सपोर्ट एरिया है नहीं। ठीक है, अगर मार्केट रिसेंट लोज जो बनाया है इसके नीचे निकलता है फिर आपको एक सेलिंग प्रेशर ज़रूर देखने को मिलेगा। ठीक है, स्टार्टअप अगर उसका यही मिडल से होगा, फ्लैट ओपनिंग मिलता है तो फर्स्ट टाइम फर्स्ट आवर आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, 12-1 बजे के बाद आपको कंफर्मेशन मिलेगा, उसके बाद आप कहीं ना कहीं शॉर्ट या लॉन्ग कर सकते हो। यहाँ पे आ जाते हैं बैंक निफ्टी के Chart पे। बैंक निफ्टी काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर दिया है। यहाँ पे मैंने आपको कहा था लॉन्ग करने के लिए, जो भी मेंबर्स प्रीमियम ग्रुप में है या दूसरे ग्रुप में, दोनों में आपको मैं मैंने कहा था कि बैंक निफ्टी का डेटा ग्रीन हो चुका है, बट जंप मत करना, थोड़ा वेट करना। तब ये कैंडल लगभग यहाँ था, उसके बाद यहाँ पे आपको एक रिलीफ डिस्काउंट कैंडल मिला, उसके बाद ये मोमेंटम आपको क्लियर मिला है। उसके बाद फिर से मैंने आपको अपना प्रीमियम ग्रुप का स्क्रीनशॉट डाला था जिसमें हमने लॉन्ग ही प्लान किया था और किसी ने भी आज शॉर्ट प्लान नहीं किया। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखोगे तो कल का मार्केट हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया रहने वाला है यहाँ पे।
ठीक है, मेरे हिसाब से असेंडिंग ट्रायंगल बनना चाहिए यहाँ पे। ठीक है, थोड़ा सा और कंसोलिडेशन अगर इसी रेंज में आता है, उसके बाद ये ब्रेकआउट करता है लगभग 42,300 के ऊपर निकलता है, तो फिर से आप यहाँ से कुछ क्वांटिटी लॉन्ग कर सकते हो। टारगेट आपके 42,430 450 के लगभग आपके टारगेट रहने चाहिए। ठीक है, फोर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर 450 टारगेट प्लान करेंगे। अगर 450 की रेंज में कंसोलिडेशन होने के बाद फिर से ब्रेकआउट होता है तो फिर आपको 42,500 600 तक के टारगेट अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, नीचे इसी ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज आता है तो क्लोज आने पे आप कुछ क्वांटिटी अग्रेसिव शॉर्ट कर सकते हो। मेजर शॉर्ट आप यहाँ पे करोगे 42,050 के नीचे, टारगेट आपके रहने चाहिए लगभग 41,870 की रेंज में। ठीक है, उसके बाद ये रेंज पे अगर कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन होने के बाद ब्रेकडाउन होगा, उसके बाद थोड़ा सा अग्रेसिव मूव आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कल एक्सपायरी रहने वाला है। जो भी ऑप्शन बायर ऑप्शन सेलर हैं सबके पास कहीं ना कहीं एक एज रहता है। अगर ऑप्शन बायर हो तो ऑप्शन बायर को ये है कि उनको एक मोमेंटम मार्केट चाहिए। अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो कहीं ना कहीं अगर आपका यहाँ पे ब्रेकडाउन होगा तो आपको अपनी पोजीशंस जो है अनवाइंड करनी पड़ेंगी, उसकी वजह से मार्केट में शॉर्ट कवरिंग या लॉन्ग कवरिंग जो है दो, दोनों देखने को मिल सकती है। एक बार डाउ जोन्स देख लेते हैं। ठीक है, डाउ जैसे आप रिसेंट भी हमने डिस्कस किया था तो मार्केट काफ़ी अच्छा मोमेंटम किया है, हॉल्ट कैंडल बना है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा कंटिन्यूशन में बाइंग मिला था, बट आप देखो कि ओवरनाइट इसमें एक डिप आया, तो फिर से मार्केट अभी काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर डाउ जोन्स का देखने को मिल रहा है। ठीक है, अगर यहाँ पे हॉल्ट कैंडल बन जाता है तो हमें एक साइडवेज एक्सपायरी भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि रिसेंट जो इतनी भी एक्सपायरी अभी तक हमने ट्रेड की है सारी की सारी एक्सपायरी ट्रेंडिंग ही मिली। ठीक है, नैस्डैक का भी स्ट्रक्चर ठीक है। ठीक है, इसमें भी अपसाइड काफ़ी अच्छा स्पेस है, तो देखते हैं नैस्डैक वगैरह किस तरह से मूव करेंगे। और रिसेंट अगर आप देखोगे तो जो हमने ट्रेंड लाइन लगाया था यहाँ पे, ठीक है, ट्रेंड लाइन के लगभग ही ट्रेड कर रहा है, 81.50 के लगभग से सपोर्ट लिया यूएसडी ने, बट यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन जाने के बाद अगर फिर से इसमें ब्रेकडाउन आएगा तो हमारी मार्केट काफ़ी अच्छा पुश हो सकती है अपसाइड। ठीक है, अगर इसमें यहाँ पे जिस तरह का स्ट्रक्चर दिख रहा है तो अभी हमारा मार्केट पॉजिटिव ही रहना चाहिए। फिर भी अगर कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स ब्रेक होते हैं तो फिर सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिलेगा। होप फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.